नमस्कार किसान भाइयों, आज हम आपको ऐसे पाँच कारण बताएँगे जिनकी वजह से जो फार्मर है वो बर्बाद हो जाता है, उसकी ज़मीन तक बिक जाती है और जो उसका फार्म है वो उसको मजबूरन तोड़ना पड़ता है और वो ये काम जिस ये बिज़नेस में जो पोल्ट्री बिज़नेस है उसको छोड़ देता है। तो हम आपको, आप भी जान लिए सारे पाँच कारण, कहीं ये गलती आप तो नहीं कर रहे हैं, तो हम बता देते हैं कौन से ऐसे पाँच कारण हैं जिनकी वजह से जो फा, जो फार्म है वो बर्बाद हो जाते हैं। नंबर एक, फार्म में महँगा चूजा और क्वालिटी ऑफ चिक्स, मतलब आपका जो चिक्स है आपने वो महँगा ख़रीदा है और बिना सोचे समझे आपने महँगा चूजा ले लिया और शौक़ रखते हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो महँगा चूजा लेने के लिए शौक़ रखते हैं, उनको ये लगता है कि अगर चिक्स महँगा हो रहा है तो मुर्गा भी महँगा होगा, मगर ऐसा नहीं होता। कभी-कभी तो ऐसा हो जाता है कि उनको पचास पचपन का वो चिक्स ले लेते हैं और बाद में जब वो एक किलो का तैयार हो जाता है तो उसको भी वो पचास रुपये में ही बेचते हैं, जिसकी वजह से जो उनका फार्म है वो बर्बाद हो जाता है और उनको भारी नुकसान उठाना पड़ता है। और उसकी quality of chicks, quality of chicks मतलब उसका जो आपने चिक्स लिया है वो अच्छा लें, मतलब ये बेकार चिक्स ना लें, ऐसा ना लें कि किसी भी, भी हैचरी से या कोई भी एजेंट है बीच में आपने उससे बुक कर दिया और आपने कोई भी बेकार चिक्स ले लिया, फिर बाद में उसमें मोर्टेलिटी हो गई। और क्वालिटी में आता है चिक्स का वेट भी आता है कि हाँ जब आप फार्म में चिक्स ले रहे हैं तो 40 ग्राम से ऊपर होना चाहिए चिक्स, और लंगड़ा ना हो और उसको बदलें। अगर बेकार चिक्स दिया है हैचरी ने तो उसको फ़ोन करके तुरंत बताएँ कि भाई हाँ हमारे जो फार्म में चिक्स आया वो बेकार है। और ऐसा ना करें कि कोई भी बेकार चिक्स ना लें, क्योंकि यही बेकार चिक्स होना और आपके फार्म में जो महँगा चूजा आना, ये एक बहुत बड़ा कारण कारण होता है फार्मर के बर्बाद होने का। नंबर दो पे हम आपको बता देते हैं, नंबर दो पे आता है क्वालिटी ऑफ फीड, मतलब फीड जो आप देते हैं अपने चिक्स को वो अच्छा होना चाहिए। ये नहीं कि आप कहीं से भी किसी भी बेकार से आप ये फीड ले लें और जो जो आपको फीड दे रहा है तो वो उसके जो पैसे हैं वो महँगा लगा ले उस चीज़ को, और आपको पता भी ना चले कि भाई हाँ आपको महँगा दे दिया है और जो जो नॉर्मल रेट चल रहा है जो फीड का उससे आपको ज़्यादा महँगा दे दिया। तो ऐसा ना करें, जो आप जो, जो फीड ख़रीदते हैं वो अच्छा ही ख़रीदें। नंबर तीन पर आता है मैनेजमेंट। जो आपके फार्म में जो मैनेजमेंट है वो अपना बराबर रखें, मतलब आप जो चिक्स है जो उसको देखभाल उसकी अच्छे से रखें, अपने जो पर्दे हैं उनको ठीक सही टाइम पे उठाएँ और गिराएँ। बस यही काम होता है जो फार्म फार्मर गलती करता है पर्दों का कि जब ठंडी है तो पर्दे खुले रह गए और हवा चल रही है जब भी पर्दे खुले रह गए, तो ऐसा ना करें। जब ऐसा मौसम ख़राब हो रहा है तो अपने पर्दों को बराबर मैनेज मैनेज रखें, जब गर्मी है तो उन्हें खोलें और वेंटिलेशन का बराबर ध्यान रखें। तो ये जो मैनेजमेंट है ये बहुत ज़रूरी है आपके फार्म फार्म में फार्मर को अगर जो बर्बादी से बचना है तो ये सब चीज़ों को आप बहुत ध्यान रखें।
और तीसरा आता है फार्म बनाने का तरीका, चौथा आता है, सॉरी, चौथा आता है फार्म बनाने का तरीका। जो फार्म बनाने का तरीका है वो आपका अच्छा होना चाहिए, मतलब आपका जो फार्म है वो तरीके से बना होना चाहिए। जैसे कि उसको हम ईस्ट और वेस्ट बनाते हैं, जो फेस होता है फार्म का वो ईस्ट वेस्ट फेस होता है। तो आप भी जब भी फार्म बनाएं ईस्ट वेस्ट फेस ही फार्म बनाएं। ऐसा ना करें कि आपने ऐसे साउथ नॉर्थ बना दिया या कोई कहीं ऐसी जगह उसका जो लेवल है फार्म का वो नीचा रख दिया, तो बहुत सी जगह क्या होता है कि बारिश पड़ गई और फार्म में पानी भर गया, ऐसा भी बहुत कारण होते हैं फार्मर के बर्बाद होने के। तो ऐसा ना करें, उसका जो लेवल है फार्म का नीचे से वो भी ऊपर होना चाहिए और साइडों की जो दीवार हैं आप बनाते हैं नीचे में वो प्रॉपर रहनी चाहिए ताकि डायरेक्ट बच्चों को चिक्स को हाइट मतलब हवा ना लगे। ये सब चीज़ों का आप ध्यान रखें। बीच में से अपने फार्म की हाइट अच्छी रखें ताकि जो बारिश में वो पानी अंदर ना भरे आपके फार्म में। तो आपके फार्म का बनाने का तरीका भी अच्छा होना चाहिए। और पांचवा आता है बायोसिक्योरिटी। बायोसिक्योरिटी का मतलब है कि आपके फार्म में आप जो बैक्टीरिया होता है, ये वायरस होते हैं जो आप फार्म में आ जाते हैं, तो इनका आप रोकथाम करें इनकी। देखो अगर चिक्स बीमार हो जाता है उसको ठीक करना बहुत मुश्किल है, और अगर वो उसको आप ठीक ही रखें वो आसान है। उसको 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 बराबर ध्यान रखें आप। बायोसिक्योरिटी जैसे कोई आप कहीं से बाहर से आ रहा है तो उसको अपने फार्म में एंट्री ना दें डायरेक्ट आने के लिए कि भाई वो आपके फार्म में डायरेक्ट घुस गया, तो ऐसा ना करने दें। और आप आप भी जब कहीं बाहर से आते हैं तो आप सीधे डायरेक्ट आपके जो जूते हैं वो नीचे से जो सोल है वो गंदा है और आप सीधे अपने चिक्स में चले गए, तो ऐसा भी ना करें। और किसी बाहरी आदमी जो बाहर के जो लोग हैं उनको अपने फार्म में अंदर घुसने ना दें और साफ़ सफाई का ध्यान रखें। मतलब जो चीज़ बेकार चीज़ें हैं जो जो इस्तेमाल नहीं हो रही है उस उनको फार्म में ना रखें। और खाली जो जो आपकी दवाई आपने इस्तेमाल करी है या कोई आपने वैक्सीनेशन इस्तेमाल किया अपने फार्म में, उसकी जो शीशी है खाली तो उसको फेंक दें। ये नहीं कि वो फार्म में पड़ी हुई है और उससे स्मेल हो रही है, तो ऐसा ना करें। और ये सब चीज़ें आती हैं बायोसिक्योरिटी में। तो आप सभी फार्मर भी इस चीज़ का बहुत ध्यान रखें और सभी फार्मर भाइयों को बहुत बहुत धन्यवाद मेरी ये वीडियो देखने का। और प्लीज़ हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, आपका जो बटन है सब्सक्राइब दबा दीजिए ताकि हमारी सारी चीज़ें आपके फ़ोन में पहुंच सके, आपको पता आप तक पहुंच सके। बहुत बहुत धन्यवाद।